तो दोस्तों, इस समय की बड़ी खबर निकल करके आ रही है कि ASEAN member agree to allow East Timor join the regional grouping be its 11th member. दोस्तों, आप सभी आसियान के बारे में तो जानते ही हैं और हम सभी को मालूम है कि आसियान में इस समय 10 फुल मेंबर हैं, आसियान के 10 औपचारिक सदस्य हैं। लेकिन दोस्तों, अब इन 10 देशों के साथ जो 11वां देश जुड़ने वाला है वो है East Timor, जो अपने आप में किसी भी परीक्षा के लिए एक बहुत बड़ा फैक्ट बन गया है जो आपको समझना होगा, ना केवल यूपीएससी प्रीलिम्स के लिए बल्कि मेंस के लिए भी। चलिए तो इस खबर को पूरी तरीके से समझते हैं। Association of South East Asia Nation यानी कि आसियान अब अपने 11वें मेंबर के रूप में East Timor को ऐड करने जा रहा है। दोस्तों, ये जो अनाउंसमेंट है, ये स्टेटमेंट रिलीज किया गया है कंबोडिया की कैपिटल में हुए आसियान के 2022 वाले समिट में। यहाँ पर ऑफिशियली ये स्टेटमेंट रिलीज किया गया that we the leaders of Association of South East Asia Nation agreed in principle to admit Timor Leste to be the 11th member of ASEAN. ASEAN को अब जल्द ही अपना 11वां सदस्य मिलने वाला है। दोस्तों, कंबोडिया में हाल ही में आसियान का 2022 का समिट हुआ और आप देख सकते हैं कि यहीं पर East Timor को ऑब्जर्वर स्टेटस मिला है, मतलब कि इसे पर्यवेक्षक का दर्जा मिला है। अब ये आसियान की सभी मीटिंग्स को, सभी समिट को अटेंड कर पाएगा। अब यहाँ पर इस स्टेटमेंट में ये भी कहा गया है कि East Timor के द्वारा, अ, जितने भी, जितनी भी चीज़ें उसे पूरी करनी है, जितनी भी उसके लिए रूल्स एंड रेगुलेशन है कि भाई तुम्हें ये ये पूरा करना है तभी तुम आसियान के एक फुल मेंबर बन पाओगे, तो इन सारी चीज़ों को वो फुलफिल करेगा और उसके बाद जल्द ही ये एक फुल मेंबर बन जाएगा। अब दोस्तों, ये जो East Timor है, आप में से बहुत से लोग होंगे जिन्होंने इसका नाम पहली बार सुना होगा और जिन्होंने मेरे साथ वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ी है वो तो East Timor के बारे में जानते ही हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको सबसे पहले इंडोनेशिया जाना पड़ेगा। इंडोनेशिया क्यों? ये तो एक स्वतंत्र देश है, बताती हूँ कैसे। लेकिन एक काम करते हैं, जब हमारे पास इतनी अच्छी टेक्नोलॉजी है तो एक बार टेक्नोलॉजी का उपयोग करके East Timor की एग्जैक्ट लोकेशन देख के आते हैं। दोस्तों, इस समय आपको ये अर्थ दिखाई दे रही है, इसमें आपको बीच में ये हमारा हिंदुस्तान दिखाई दे रहा है। आप देख सकते हैं ये है हमारा हिंदुस्तान। मैं यहाँ से ईस्ट में चल रही हूँ, पूर्व दिशा में चल रही हूँ। आप देख सकते हैं बे ऑफ बंगाल, उसके बाद ये आ गया है हमारा पूरा साउथ ईस्ट एशिया।
यहाँ पे आपको हमारा दक्षिण पूर्वी एशिया दिखाई दे रहा है। तो इन्हीं सदस्यों को मिला करके तो हमारा आसियान बनता है। तो आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे आपको कंबोडिया दिख रहा है जहाँ पर ये मीटिंग हुई। उसके ऊपर आप देख सकते हो कि यहाँ पे ही आपको वियतनाम दिख जाएगा, यहाँ पर आपको लाओस दिख जाएगा, यहाँ पर थाईलैंड दिख जाएगा, यहाँ पे मलेशिया, इंडोनेशिया, ब्रूनेई, ये सब के सब दिख जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आप इंडोनेशिया को देखिए, ये है इंडोनेशिया जो यहाँ से शुरू होता है। ये क्या है? ये है भाई इंडोनेशिया का एक द्वीप जिसका नाम है सुमात्रा। ये देखिए लिखा हुआ है वेस्ट सुमात्रा, साउथ सुमात्रा। तो ये सुमात्रा क्या है? ये इंडोनेशिया देश का एक द्वीप है, इंडोनेशिया नेशन का एक आइलैंड है। उसके बाद ये है जावा, ये भी इंडोनेशिया का ही है। ये बाली को देख लीजिए, बाली जहाँ पर अभी जी ट्वेंटी की मीटिंग हुई थी। उसके बाद आप देख सकते हैं कि ये सुम्बा वगैरह सब के सब इंडोनेशिया के ही आइलैंड है। दोस्तों यहाँ पर आपको एक आइलैंड दिखाई दे रहा होगा, timor. और जूम करती हूँ इसको। दोस्तों ये क्या है? ये अपने आप में एक ज़मीन का टुकड़ा है, ये एक आइलैंड है। चारों तरफ से जो पानी से घिरा हुआ हो उसको हम आइलैंड ही बोलते हैं। तो दोस्तों ये जो आपको ग्रीन कलर से दिख रहा है ना, ये पूरा का पूरा timor है। इसके आधे भाग पे इंडोनेशिया का शासन है। इसमें ये जो आपको रेड कलर की लाइन दिख रही है, इसका ये वाला जो हिस्सा है जिसे आप पश्चिम में देख रहे हैं, जिसे हम वेस्ट timor भी कहते हैं। दोस्तों ये वेस्ट timor किसका है? ये है इंडोनेशिया का। ये किसका है? जहाँ पे आपको सिर्फ timor लिखा हुआ मिल रहा है ना, ये रेड लाइन के पश्चिम में, ये क्या है? ये भाई इंडोनेशिया का है, ये इंडोनेशिया के अंतर्गत आता है। और इसी का आधा हिस्सा जहाँ पे लिखा हुआ है ये timor लेस्टे, ये अपने आप में एक स्वतंत्र संप्रभु राष्ट्र है, ये अपने आप में एक इंडिपेंडेंट कंट्री है। और इसी timor लेस्ते की बात हो रही है जो कि आसियान का ग्यारहवां सदस्य बनने जा रहा है। सो आई होप कि आपको इसकी जो ज्योग्राफी है ये समझ में आ गई होगी। थोड़ी बहुत और भी चीज़ें देख लीजिए। दोस्तों जब आप इंडोनेशिया को देखते हो तो यहाँ पे देखो ये है timor लेस्ते, इसके आप थोड़ा सा साउथ में आओगे तो ये आपको पूरा ऑस्ट्रेलिया मिलेगा। तो ये ऑस्ट्रेलिया और ये timor लेस्ते, इनके बीच में यहाँ पर ये जो पानी है इसे हम कहते हैं timor सी, timor सागर, ठीक है। उसके अलावा उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ स्टेट भी दिखाई देंगी। timor लेस्ते के अंतर्गत ये timor आइलैंड का ये आधा हिस्सा आता है और यहाँ पे दो छोटे-छोटे से द्वीप हैं, बहुत छोटे, वो भी इसी के हिस्से हैं। चलिए तो वापस आपको स्लाइड में ले जाके चीज़ों को समझाती हूँ। तो आई होप कि आपको समझ में आया होगा कि ये इंडोनेशिया है। अब ये जो इंडोनेशिया है इसमें ये सुमात्रा, उसके बाद जावा, बाली, सुम्बा आइलैंड और ये वाला आइलैंड देखो, इसमें ये जो आपको रेड कलर से दिखाई दे रहा है ना, इतना हिस्सा है East Timor का। यही है वो स्वतंत्र देश जो कि अब हिस्सा बनने जा रहा है आसियान संगठन का।
दोस्तों यहाँ पे आपको एक स्ट्रेट भी याद रख लेनी चाहिए, क्या पता कभी सवाल बन जाए। Wetar strait, W E T A R, ये East Timor को, इसके ऊपर एक आइलैंड है छोटा सा जिसका नाम है Wetar, W E T A R, उससे अलग कर रही हैं। तो वेटर आइलैंड को East Timor से अलग करने वाली ये जो स्ट्रेट है, जो जल संधि है, जल संधि वो होती है जो ज़मीन के दो हिस्सों को विभाजित करती है, ये है वेटर स्ट्रेट। अब दोस्तों एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है, <coughs> सॉरी, <coughs> ये जो timor है इसकी कैपिटल क्या है दोस्तों? timor की कैपिटल है दिल्ली। इट्स नॉट दिल्ली, अपनी वाली दिल्ली नहीं, इट्स दिल्ली। ये देखो डी I L I, Dili. तो ये जो timor लेस्ते हैं इसकी राजधानी है दिल्ली। चलिए अब दोस्तों ये जो East Timor है इसको 2002, 2002 में स्वतंत्रता मिली है। किससे? इंडोनेशिया से। दोस्तों ये जो East Timor है ये पहले पुर्तगालियों का उपनिवेश था। कंफ्यूज हो गए, अभी मैंने इंडोनेशिया का पुर्तगाली कह रही हूँ। दोस्तों ये पोर्टुगीज की एक कॉलोनी थी, पुर्तगालियों का एक उपनिवेश था, और जब पुर्तगालियों ने इसको छोड़ करके गए तो उसके बाद यहाँ पर कब्जा कर लिया इंडोनेशिया ने, और इंडोनेशिया से इसको स्वतंत्रता मिली सन 2002 में, और तब से ये एक स्वतंत्र देश है दक्षिण पूर्वी एशिया का। ये है East Timor. दोस्तों East Timor के जो प्रेसिडेंट हैं इन्होंने यहाँ पर एप्लीकेशन सबमिट की थी 2011 में कि इनका जो देश है ये आसियान की एक फुल मेंबरशिप चाहता है। ये जो timor के प्रेसिडेंट साहब हैं रामोस होर्टा, इन्हें नोबेल प्राइज भी मिल चुका है और ये दूसरी बार timor के राष्ट्रपति बन चुके हैं। अब दोस्तों इंडोनेशिया ने फाइनली कंबोडिया से अगली चेयरमैनशिप ले ली है। मतलब आपको पता होगा कि आसियान के जो समिट हैं वो हर साल अलग अलग जगह होते हैं, तो अभी कंबोडिया में हुआ, अब जो 2023 में होगा वो इंडोनेशिया में होगा। तो अभी इसको ऑब्जर्वर का दर्जा मिला है। हो सकता है कि 2023 में अगर timor उन सारे रूल्स को फॉलो कर लेता है तो उसे फाइनली आसियान की फैमिली में अगले साल इंडोनेशिया में जो समिट होगा वहां पर आसियान के फुल मेंबर का दर्जा मिल जाएगा। वैसे तो आप सभी आसियान के बारे में जानते ही हो, बट एक बार हम लोग इसको थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। दोस्तों आसियान जिसका फुल फॉर्म है association of South East Asian nation, मतलब कि दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का एक संगठन। दोस्तों दक्षिण पूर्वी एशिया क्या है? एशिया हमारी धरती का एक सबसे बड़ा महाद्वीप है। It's the largest continent on our earth. तो ये जो लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है हम इसको अलग-अलग छह भागों में बांट करके पढ़ते हैं। South East Asia, South East या साउथ एशिया, उसके बाद नॉर्दर्न एशिया, उसके बाद सेंट्रल एशिया, उसके बाद साउथ एशिया, और वेस्ट एशिया। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा साउथ ईस्ट एशिया है ना, इनके देशों ने मिलकर, दक्षिण पूर्वी एशिया के देशों ने मिलकर एक संगठन बनाया जिसका नाम है ASEAN, association of South East Asian nation. इसमें आता है Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम। ये हैं वो दस देश और फाइनली इनके साथ अब मिलने वाला है ग्यारहवां East Timor. दोस्तों आसियान को 1967 में बनाया गया था। जब इसे बनाया गया था तो इसमें केवल पांच देश थे। वो शुरुआती पांच देश थे इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड। उसके बाद धीरे धीरे उसमें बाकी के देश मिलते गए और ये दस मेंबर का एक संगठन, एक एसोसिएशन बन गया और जल्द ही ये ग्यारहवां देश जो है वो इसमें शामिल हो जाएगा। आसियान कंट्रीज की अगर टोटल पॉपुलेशन मिलाई जाए तो ये 662 मिलियन पीपल होती है और अगर इनकी जीडीपी की बात की जाए तो इन दसों देशों की जीडीपी मिला के 3.2 ट्रिलियन डॉलर होती है। दोस्तों तो I hope कि आप लोगों को समझ में आया होगा कि East Timor कहाँ है और आपको ये भी समझ में आया होगा कि आसियान का ग्यारहवां मेंबर बनने जा रहा है East Timor. अभी मुझे unacademy पर फॉलो कर लीजिए, फॉलो करने के लिए लिंक कमेंट बॉक्स में है। और इसी के साथ अगर आप unacademy प्लस से जुड़ना चाहते हैं तो यूज़ कीजिए मेरा रेफरल कोड अपूर्वा टू थ्री और अभी जुड़िए unacademy प्लस से।